येलो फ्रेंट्स वेलकम बैक टो एक्टिव माइन तो फ्रेंट्स आज हम पढ़ेंगे जनेरेशन आप कम्प्यूटर तो पिछले वीडियो में हम पढ़ें उसका मतलब क्लासिफिकेशन और जो भी हिस्टी था वह सब पढ़ेंगे जनेरेशन के बारे में तो सबसे पहले इतना बड़ा सा एक कंप्प्प्प्प्योटर उसके बड़ यह इसकी साइज जो ऑनकर खुझ यानि एक कंप्प्प्प्राप हो गया उसके बाद आता है हमारा तर्ड जनरेमतु, थार्ड जेनरेशन इसमें क्या हुआ फ्रेंड्स सबसे पहले मॉनीटर और कीवोर्ड यूज हुआ उसके बाद आता है फोर्थ इसकी साइट जो है इसके पेच्छा थोड़ी सी रिडियूज हुई मतलब इससे थोड़ा और भी अच्छा इसमें सिष्टा वाया उसके बाद यह हमारा फिफ्ट जेनरेशन यह दोनों परलली चल रहे हैं यानि यह भी अभी यूज होता है यह भी यूज होता है तो अब हम देख लेते हैं इन सब के बारे में डिटेल से तो देखिए फ्रेंड यूजड इसमें यूज क्या किया जाता था वैक्यूम ट्यूब वैक्यूम ट्यूब इसमें यूज किया जाता था और इसमें जो है वेरी लार्ज मसीन यह बहुत बड़ा मसीन होता था जिससे पूरा रूम भर जाता था मतलब वहां पे फिर बहुत ही बड़ी होती थी और और इसकी मेमोरी साज कितनी थी मात्र टू के भी थी अब सुचलो आप यहां पर देखे फ्रेंट्स नो मॉनिटर वर आउटपुट वाज रिलीज इन प्रिंट आउट यानि यहां पर जो है कोई भी मॉनिटर नहीं होता था कि हमको जो है आउटपुट मॉनिटर पर दिख सक तो मैं तो बोल दी सारा कुछ पढ़ा दी लेकिन आपको कुछ भी नहीं दिखता आप उसको प्रिंट आउट निकालते हैं फिर आपको यह सारा दिखता तो यहां पर देखिए इनपुट वाज बेस्ट आन पंच कार्ड यानि इनपुट जो है हम पंच कार्ड के द्वारा देते थे और लेंग्वेज यहां पर वही मसीन लेंग्वेज यानि जिसको हम बाइनरी नंबर बोलते हैं 0 & 1 यहीं यहां पर यूज होता था यहां पर एक्जांपल देखिए इसका क्या-क्या है इक्जांपल है इसका इट्शैक आईबियम 650 आईबियम 701 और यह देखिए इनियाइक इडवैक यूनियाइक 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 यूनि मैं electronic numerical इंटीग्रेटर और रिस कोइए इडवाइक में होता हमारा electronic discrete variable आटो मैट्र कम्प्यूटर यहां पर देखना यहां तो आटोमाइटिक, सी से कम्प्यूटर, तो यह आप इसका फुल फॉर्म याद कर लेना, यहाँ पर देखो, डिस आइडवांटेज, यानि इसके, जैसे, क्या-क्या हानी थी, मतलब, क्या-क्या यहाँ पर अच्छा यह नहीं थी, इसमें, तो वो था huge size, इसका बहुत बड़ा size जो है, यह सही नहीं था, produce lots of heat, यानि यह बहुत ज़्यादा गर्मी उत्पनक करता था, मतलब, जहाँ पर है, वहाँ बहुत, आप जैसे, आप देखलो, आपके पास एक laptop है, तो उसके side में देखना कितनी heat निकलती है, सोचो, मतलब, एक छोटा सा laptop से इतनी heat निकलती है, इ और इसकी speed जो थी, very low, मतलब, बहुत ही slow थी, speed, और non portable, यानि इसको कहीं भी लेके नहीं जाया सकता, जहाँ है, महीं पर fix रहेगा, और अब हम देख लेते हैं, अपना second generation, sorry friends, तो हमारा जो second generation of computer है, वो 1955 से 1964 तक था, अब यहाँ पर component used, transistor, तो देखो, first generation में vacuum tube, और second generation में transistor, तो यह आप ध्यान रखना, first में vacuum tube, उसके बाद है transistor, यह भी, मतलब, यह first generation के अपेच्छा, थोड़ी, size में कम हो गई, और memory size इसकी क्या थी, 32 के भी हो गई, still real, मतलब इसमें अभी भी punch card का use किया जाता था, input के लिए, और अभी भी यहाँ पे no monitor, hence print out, यानि कोई भी monitor नहीं था अभी, और print out लेके ही, मतलब हमको देखना पड़ता था, कि क्या है इसमें, और language, आप देखो friends, यह बहुत ही important, language जो है, यहाँ पे सब सबसे पहले assembly language, यह यह किया गया, यानि आप से ऐसे question पूछेगा कि assembly language सबसे पहले किस generation में यूज़ किया गया, तो हम बोलेंगे second generation में, हमारा जो first generation था, वो जो है machine language पे depend था, हमारा जो second generation था, वो assembly language पे dependent था तो आप ध्यान रखना सबसे पहले assembly language second generation में use किया गया अब देखिए friends इसका जो disadvantage था यानि जो इसकी हानिया थी cooling system required यानि उतना मतब थोड़ा सा छोटा हुआ था लेकिन इतना भी छोटा नहीं हुआ था मालो first generation में 20 AC की जरूरत है तो यहां पे 10 की जरूरत होगी बस इतना हुआ था यानि बहुत महगा था multitasking not possible यहां यहां आप देखो हम computer पे एक साथ कितने सारे काम करते हैं मतलब कई कई लोग करते हैं लेकिन अभी जो हमारा second generation है इसमें multitasking not possible यानि यहां पे अभी multitasking possible नहीं थ अब देख लेते हैं हम अपना third generation of computer यह फ्रेंश 1964 से 75 तक component used IC circuit यानि integrated circuit आप देखो first में क्या यूज हुआ vacuum tube second में क्या यूज हुआ transistor third में क्या यूज हुआ IC यानि integrated circuit तो यह मतलब पूछा ही पूछा जाता तो इसको आप पक्का ही ध्यान रखना यहां पे देखो first computer where keyboard and monitor used अभी हमने आपको starting में दिखाया ना keyboard and monitor सबसे पहले कहां यूज हुआ था third generation में तो यह आप ध्यान रखना फ्रेंश इसको आप एक जगह अगर note down कर लेंगे तो यह आपको नहीं भूले गए यह बहुत ही easy है लेंग्वेज इसमें क्या-क्या है HLL यानि हाई-लेबल लेंग्वेज फोट रां सेकेंट टूफोट कोबोल बेसिक यह आपको ध्यान नहीं रखना यह सब नहीं पूछते हैं अप्लिकेशन एडिया मतलब कहां यह यूज होता था एयरलाइन सिस्टम मार्केटिंग फोरकास्टिंग क्रेडिट कार्ड बिलिंग इस सब में यूज होता था यह आप देखिए फ्रेंड्स फोर्थ जेनरेशन आप कंप्यूटर तो कंपोनेंट यूज यहां पर क्या था very large scale integration यानि VLSI इसका full farm भी पुछते हैं very large scale integration तो first में क्या यूज हुआ vacuum tube second में क्या यूज हुआ transistor third में क्या यूज हुआ IC यानि integrated circuit और fourth में क्या यूज होगा VLSI तो यह आप सारा sequence ऐसे याद रखना कभी-कभी तो ऐसे ही पूछे मतबब sequence में पूछ लेता है sequence कुछ भी कर देगा सबसे पहले transistor कर देगा फिर vacuum tube कर देगा तो आप बस इतना याद रखना कि जो भी यहाँ पे सबसे पहले vacuum tube फिर transistor फिर हमारा IC फिर VLSI उसके बाद आएगा फिफ्ट में ULSI तो यहाँ पे देखो very large scale integration और इसकी speed जो है पिको सिकेंड में है meantime before failure यानि month अब इसका क्या मतलब है इसका मतलब यह है जैसे आप CCTV देखते हो वो महीनों तक काम करते रहते हैं मतलब वो खराम नहीं होते हैं ऐसे महीनों तक चलते रहते हैं तो वही है कि मतलब meantime before failure month यानि fourth generation हम अभी भी यूज करते हैं यह तो आपको पताईए और इसमें input output VDU, OCR, MICR Voice recognition, laser printer इन सब का हम full form बाद में एक जगा बता देंगे आप उसको याद कर लेना यहाँ पर देखो concept of internet was introduced यह भी एक question है कि सबसे पहले internet का concept की generation में दिया गया तो आप बोलेंगे fourth generation में आप ऐसे भी ध्यान रख लेना हम लोग अभी मतलब fourth generation में ज़्यादा तर use करते हैं computer को तो internet हम लोग use ही करते हैं अभी हम mobile से lecture देख रहे हैं तो क्या करने हैं internet का use करें तो इसको आप ऐसे याद रख लेना कि fourth generation में यूज हुआ था और जो हमारा fifth generation है वो उस पे अभी वर्क हो रहा है अब यह क्या होता है देख लेते हैं यहाँ पर देखो fifth generation of computer इसको future generation भी बोलते हैं यह 1991 से आनवा यह अभी भी चल रहा है अभी यह चल रहा है sorry friends under development stage यह अभी विकास चील है use ultra large scale integration chips अब यहाँ पर देखिए very large scale integration और fifth में क्या यूज हुआ ultra large scale integration तो आप ध्यान रखना फर्स्ट में क्या हुआ vacuum tube second में क्या हुआ transistor third में क्या हुआ IC fourth में क्या हुआ BLSI fifth में क्या हुआ ULSI तो आप ध्यान रखना यहाँ पर देखो friends artificial intelligence का use हुआ artificial intelligence क्या है एक movie आया था robot करके उसमें एक था चित्ती उसको मतलब बनाया था उन्होंने एकदम artificial intelligence मतलब उसमें think and behave like human मतलब वो एकदम मनुस्य जैसा बेवार करें ऐसा बनाओ उसको यानि इसका उद्यस क्या था making intelligence machine and making computer think like sorry making computer think like human यानि वो मनुस्यों की जैसा सोच सकें देखिए friends यह हमारा first generation computer था ऐसे पूरा room उसमें मतलब पूरा भर जाता था यह पूरा एक है देखो जैसे लग रहा कई कई हैं लेकिन यह पूरा एक है उसके बाद जो है इसमें जो यूज होता था यह हमारा vacuum tube यह होता आप figure से याद रख सको इसलिए मैं figure लगा के लाएं हूँ कि यहां पर यह सारा क्या था हमारा vacuum tube था और यह था हमारा sorry यह हमारा first generation computer यह देखो ऐसे भरा है और यह है second generation जिसमें केवल एक kitchen के जैसा दिखता था तो आप इसको मतलब Google भी कर सकते हैं कि कि जेनरेशन में कैसा कैसा computer था तो यहां पर देख लो first generation second generation और यह है third generation यहां पर जो है सबसे पहले यूज हुआ की बोर्ड यह देखो की बोर्ड और monitor का उसके बाद यह उससे और भी अच्छा और भी अच्छा यह अभी भी चल रहा है तो फ्रेंश इस वीडियो में ही तक देखेंगे बाकी का नेश्ट वीडियो में तब तक के लिए all the best be happy, be positive